हेलो दोस्तों वेलकम तु सेंदम अकानमी यूट्यूब चैनल तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक और सवाल तो यह सवाल है दोस्तों लिमिट्स पे तो आएए देखते हैं सवाल है क्या सो वी हाव तो एवालुएट अलिमिट ओफ एन फैक्टोरियल डिवाइड रूट आफ टाइमस एंड बाई ओल्ट दी पार एंट टेंडिंग टू इंफिनिटी तो दोस्तों यहां जो ऑप्शन दे रखे हैं वह डिफरेंट वराइटीज के हैं एक तो ऑप्शन कहता है कि एल इस एकौल टू रूट अंडर रूट तो पाई ऑप्शन सी भी कहता है बी और डी एस्टिमेशन हैं तो दोस्तों ऑप्शन देखके तो यह लगता है कि हो सकता है मल्टिपल ऑप्शन करेक्ट हो ठीक है तो चलिए देखते हैं सवाल को सौल कैसे करना है दोस्तों यहां सबसे पहले तो मैं बता देना चाहूंगा कि ऐसे सवाल को सौल करने के एस्टिमेशन नहीं है यह बैसिकली पाई की वैल्यू निकालने में मदध ही करता है तो यह वालेस फॉर्मुला है क्या यह वालेस फॉर्मुला कहता है कि अगर आप कुछ ऐसा प्रोड़क्त लिखते हो वन देखिए ओडर देखिए मैं कैसे लिख रहा हूं इसी चीज़ को अगर हम लिमिटिंग केस की तरह लिखें एक लिमिट की भाशा में लिख दें तो हम कह सकते हैं कि यह जो expression होगा यह जो expression होगा blender एंटेंडिंग टो इंफिनिटी तो इस विल बी इकोल टो पाइबाइटू तो दोस्तों यह अगर आपको नहीं पता है तो चलिए इस वीडियम के माध्यम से आपको पता चलिया पर अगर आपको यह पता है तो इसी चीज़ को आप यूज कर सकते हो इस प्राब्लम को को हम लोग एक लिमिट इवालुएशन में यूज कर सकते हैं हम लोग सबसे पहले तो देखेंगे कि नुमिरेटर में आपके दो बार 2 हैं दो बार 4 हैं दो बार 6 होंगे डा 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 तिल दो बार 2N है तो नुमिरेटर इस क्लियर ली 2 इंटो 4 इंटो 6 all the way तिल 2N to the power of 2 ठीक है दिनॉमिरेटर में अगर आप चाहें तो इन टर्म्स को इन टर्म्स को ऐसे लिख सकते हो 1 इंटो 3 इंटो 5 अप तिल 2N माइनस 1 स्क्वेर क्योंकि वो भी डबल डबल बार होंगे 1 हाला की डबल बार नहीं है पर 1 को डबल बार करने में कुछ जाता भी नहीं है 1 स्क स्कुल तो 1 और यह जो लास का टर्म है 2N प्लस 1 यह ऐसा ही रह जाएगा ठीक है तो इस होल थिंग तो इस होल थिंग तो इस होल थिंग इस इक्वल तो पाई-बाई-टू करेक्ट अब मैं दोस्तों क्या करूंगा नियुमिरेटर और दिनॉमिरेटर में मैं मुल्टिपल स और दो मैं मुल्टिपलाइगा तो इस होल थिंग तो इस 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 बात है कि आपके नियुमिरेटर पे यह बनके आ जाएगा और दिनॉमिरेटर में मैं मुल्टिपल स अफ़ टू स्क्वेर को इंडिद्यूस कर रहा हूं वह मैं यहां पर कर दूंगा तो इससे क्या होग आपका 1, 2, 3, all the way till 2N minus 1 into 2N whole to the power of 2 आ जाएगा और 2N plus 1 तो अरड़ी हमारे पास था ही तो उसको हम वैसे ही रहने देंगे ठीक है so this whole thing is equal to pi by 2, this whole thing is equal to pi by 2, चलिए दोस्तों आप इसको थोड़ा सा और simplify करते है now numerator में क्या करूंगा मैं सारे multiples of 2 से मैं 222 निकाल लूंगा, तो अगर मैं 222 निकाल दूंगा तो मेरे पास 2N times collect हो जाएगा यहापर, ठीक है so numerator will get simplified to 2N into n factorial whole to the power 4, ठीक है, denominator में अगर आप देखोगे, तो denominator में हमारा सीधे तोर पे 2N factorial बनके आ रहा है यहाँ पे, अगर आप इस term को देखो, जिसको मैं अंडलाइन कर रहा हूं यलो से, that is clear cut 2N factorial, इसंट अब मैं दोस्तों क्या करूंगा, दोनों साइड, denominator में 2 से करोगे, denominator में, सिर्फ denominator में 2 से डिवाइड करना है दोस्तों, और कहीं नहीं करना, तो अगर मैं denominator में 2 से डिवाइड कर दूँगा, तो यहाँ भी हमारा 2, 2 से डिवाइड होगा, तो 1 ही आ जाएगा, हाला कि यह लिखने की जरूवत नहीं है, आपको, divided by 1, तो यहाँ पे, अब मैं under root करूँगा दोनों तरफ, तो under root निकालने पे आपको दिखेगा कुछ इस प्रकार से, correct, equal to root by, चलिए, इस result को हम मानते हैं, 1, इसको बाद में यूज़ करेंगे, अभी बाहराल इस result को ऐसे ही रहने देते हैं, अब बढ़ते हैं हमारे question के तरफ, question क्या था, question में to infinity, n factorial by root n, n by e to the power n, okay, so let this limit be equal to c, ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इस limit को assume कर लूँगा, c के बराबर, तो क्या दोस्तों मैं यह और काम कर सकता हूँ, क्या मैं इस expression को ही एक नाम दे देता हूँ, cn, ताकि मैं इसको यूज़ कर सकूँ, okay, so let this expression be equal to cn, ठीक है, तो यह expression cn हो गया, अब अगर यह cn है, तो मैं कह सकता हूँ, कि n factorial can be written as cn into root n times n by e to the power n, correct, let's call it as second expression, similarly, similarly, इसी तर्च पे कह सकते हैं, कि 2n का factorial हो जाएगा, c2n, under root of 2n, 2n by e to the power of 2n, चलिए आईए इसको कहते हैं, expression number 3, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे मैं n factorial और 2n factorial निकाल क्यों रहा हूँ आखिर, तो वापस बढ़ते हैं, हम लोग उस Wallace formula से derived limit पे, so first expression, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, first expression, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि, एक n factorial बैठा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे 2n factorial बैठा हु and 3 in 1, ठीक है, तो दोस्तों आईए expression number 1 को फिर से लिख लेते हैं, तो हमारा expression number 1 था, limit n tending to infinity, 2n into n factorial square, तो square मतलब हम ऐसे भी लिख सकते हैं, square को अलग-अलग कर लेते हैं, divided by 2n factorial under root of 2n plus 1 divided by 2, correct, so this was under root of pi, ठीक है, अब n factorial को हमें replace करना है, expression number 2 से, और 2n factorial को replace करना है expression number 3 से, तो आईए एक देर किस बात की, चलिए replacement करते हैं, so 2 to the power 2n, n factorial square, दोस्तों n factorial square क्या हो जाएगा, n factorial square हो जाएगा, cn square into n, into n by e to the power of 2n, ठीक है, तो expression number 1 को हम लोगों ने, तो expression number 2 को हम लोगों ने इस्तेमाल किया है, so cn square, n, n by e to the power of 2n, ठीक है, denominator पे 2n factorial को भी replace कर देते हैं, 2n factorial हो जाएगा, c2n, under root of 2n, 2n by e to the power of 2n, ठीक है, और under root of 2n, प्लस 1 by 2 को यूँ ही रहने देते हैं, तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे, तो बहुत सारे terms हमारे cancel होने वाले हैं, बहुत सारे terms हमारे cancel होने वाले हैं, कैसे, देखते हैं, चलिए, यहाँ पे थोड़ा open करते हैं bracket, so there is 2 to the power of 2n, बहुत अच्छी बात है, cn square, n, n by e to the power of 2n, denominator में हमने मिलना है, 2n, under root of 2, under root of 2, n, अब देखें दोस्तों, यहाँ पे यह expression को मैं लिख दूंगा, 2 to the power of 2n, एन by e to the power of 2n, चलिए, इससे क्या होने वाला है, देखते हैं, इससे 2 to the power of 2n, 2 to the power of 2n, तो cancel हो जाएगा, n by e to the power of 2n, n by e to the power of 2n भी cancel हो जाएगा, अब एक और काम कर लेते हैं, कि यह जो हमारे पास root of 2n है, इसको break up कर लेते हैं, root of 2 into root of n, ठीक है, तो यह, एक n तो ऐसे भी हमारा चला जाना है, ठीक है, तो यह under root n बन के आ जाएगा, ठीक है, और यह root 2, इस root 2 के साथ cancel हो जाएगा, ठीक है, तो आईए, इसको एक बार फिर से साफ तोर पर लिख देते हैं, ताकि कोई confusion ना रहे, तो cn square को रहने देते हैं, और इस root n को दोस्तों, हम इस term का denominator बना लेते हैं, बिलकुल बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, तो अगर मैं बना लूँ, तो मुझे मिलने वा हमको यह मालूम होगा कि जो cn है और c2n है, यह दोनों बराबर हो जाएंगे, correct, so now as n tends to infinity, we know that cn and c2n will be same, दोनों में कोई difference नहीं होगा, तो अगर ऐसी बात है, तो क्या हम इसको लिख सकते हैं, c की तरह, तो let's cn equal to c2n equal to c, तो पूरा का पूरा जो हमारा limit का expression था, वो कुछ इस पकार से बैट जाएगा, c2 by c, और दोस्तों, यहाँ पे हम कुछ n से divide करके ऐसे लिख देंगे इसको, ठीक है, कोई दिक्कत के बात नहीं है, so 1c, 1c तो कट जाएगा, और 1 by n as n tends to infinity will go to 0, तो overall the expression that you will get on the left hand side is c by root 2, और right side पे root pi है, इसका मतलब क्या दोस्तों, इसका मतलब यह, कि हमारा c हो जाएगा under root of 2 pi, ठीक है, तो दोस्तों हमारा answer यहाँ पे आ जाएगा, option number a, तो बिलकुल ही बिलकुल सही है, और साथी साथ, और साथी साथ हम सबको मालूम होगा, कि 2 into pi is somewhere near to 6.28, जिसका under root आपको near about 2.5 होगा, तो option number b भी सही है, तो दोस्तों आशा करता हूँ, कि आपको इस वीडियो से का था तो स्च्छो आएगा, की ए जाएगा, तोस्तों कि अचरता है।